Hello friends, welcome back my YouTube channel. महिलाओं का जैसे ही नाइन्थ मंथ स्टार्ट होता है, एट मंथ ख़त्म होने वाला रहता है, उनके मन में कई बार ये सवाल आता है कि हमारी डिलीवरी कैसे होगी और हमको कितना दर्द सहन करना पड़ेगा। क्योंकि आप ये ध्यान रखिए कि जितनी भी महिलाएँ रहती हैं, सभी की जो डिलीवरी का समय रहता है वो कुछ अलग अलग रहता है। यानी कि कुछ को तो कुछ ज़्यादा घंटे लग जाते हैं, लेकिन कुछ महिलाएँ ऐसी रहती हैं जिनको पंद्रह से बीस मिनट के अंदर या हॉस्पिटल जाते से ही उनको डिलीवरी हो जाती है। तो आपको कुछ हम इस वीडियो में बताएँगे कि ऐसी पोजीशन और कैसे पुश करना चाहिए ताकि बेबी जल्दी से आ जाए और आपकी डिलीवरी आसानी से हो जाए। क्योंकि महिलाएँ काफ़ी डर जाती हैं आसपास की महिलाओं की बात सुनकर या परिवार में, में महिलाओं की बात सुनकर के डिलीवरी का जो दर्द रहता है काफ़ी बुरा रहता है, यानी कि बहुत अधिक सहने वाला रहता है, बहुत अधिक पेन होता है। ये बिल्कुल सही बात है कि कुछ महिलाएँ को बहुत अधिक पेन होता है, कुछ को इसमें से थोड़ा सा दर्द जो है वो कम होता है। तो आपको कौन सी ऐसी स्थितियाँ हैं, क्योंकि आप ये ना घबराइए कि आप अकेले हैं, क्योंकि आपके साथ उस समय डॉक्टर रहते हैं। तो आप किस तरीके से पुश करेंगी, आपको किन बातों का ध्यान रखना है, क्योंकि जो पहली बार माँ बनने वाली हैं उनके मन में ये ज़्यादा सवाल रहता है, और जो सेकेंड बार और थर्ड बार माँ बनी है लेकिन उनको कहीं ना कहीं पहली वाली जो चीज़ें रहती हैं, पहले डिलीवरी के समय जो पेन हुआ था, जो चीज़ें हुई थी, वो कहीं ना कहीं उनको दूसरी pregnancy के समय ज़रूर याद आती हैं। वन से एट मंथ निकल गया, जैसे ही नाइन्थ मंथ लगा वाली बातें उनको याद आने लगती हैं। तो आज हम यहाँ पर वही बात करेंगे कि आपको अगर डिलीवरी रूम में आप जाते हैं तो आपको किन बातों का ध्यान रखना है, आपको कैसे बेबी को पुश करना है ताकि आपकी डिलीवरी आसानी से और सरल तरीके से हो जाए। जैसे ही आपको लगता है कि अब हमारे जो सिम्टम्स दिखाई दे रहे हैं, यानी कि नॉर्मल डिलीवरी के जो सिम्टम्स रहते हैं, बेबी जैसे ही पेट में हेड डाउन पोजीशन करता है, सभी महिलाओं को कुछ ना कुछ सिम्टम्स ज़रूर होते हैं। हमारी इन टॉपिक के ऊपर वीडियो बनी है, तो आप चाहे तो देख सकते हैं कि नॉर्मल डिलीवरी के कौन से सिम्टम्स हैं। तो आपको कुछ ऐसी चीज़ें हैं जो कर देनी स्टार्ट कर देनी चाहिए जो आपको कम दर्द हो। फर्स्ट तो आपको जैसे ही लगता है बेबी ने हेड डाउन पोजीशन किया हुआ है तो आप पानी की मात्रा को बढ़ा दीजिए, आप हर थोड़ी थोड़ी देर में पानी पीजिए। ये भी है कि बार बार बाथरूम आती है पानी पीने से, लेकिन आपको पानी ज़रूर पीना चाहिए। ज़्यादा से ज़्यादा लिक्विड वाली चीज़ें लीजिए, अपने डाइट को अच्छा रखने की कोशिश कीजिए ताकि आपकी डिलीवरी में कोई परेशानी ना हो। जैसे ही आपको डिलीवरी के लिए लिटाते हैं, आप ऐसे पुश करें जैसे टाइट पोटी करते समय करते हैं। अपने जांघों और शरीर को ढीला छोड़ दें ताकि नीचे की तरफ धक्का लगा सकें। आपको पुश करने पर ध्यान देना है, बच्चे को बाहर लाने के लिए आप नीचे की तरफ पुश करने की कोशिश करें। इस बात पर ध्यान ना दें कि आपको यूरिन हो जाएगी, बाथरूम हो जाएगी या पोटी आ जाएगी, बस आप बेबी को नीचे धकेलने की कोशिश करें और ध्यान रखिए कि बच्चों को पुश करने की कोशिश करें। इसके साथ ही अपनी टोने को छाती से लगाएं, इससे आपको नाभि को देखने में एक मदद मिलेगी और आपको पता चलेगा कि आपको और कितने ज़्यादा पुश करना है और कितनी ज़्यादा ताकत लगाने की ज़रूरत है। और साथ में ही आप आपके जो पैर हैं ऊपर की तरफ जो आपकी जांघें हैं उनको ज़रूर टाइट पकड़िए, इससे जो बेबी को नीचे की तरफ लाने में काफ़ी हेल्प मिलती है। और आपको ये भी ध्यान रखना है कि आप बहुत ज़्यादा घबराएं नहीं, क्योंकि हर समय डॉक्टर आपकी हेल्प के लिए वहाँ पर रहेंगी। आपको कुछ नहीं होगा, आपकी डिलीवरी आसानी से होगी। थोड़ा सा धैर्य रखें, पुश करने पर ज़्यादा ध्यान देंगे तो आपकी डिलीवरी जो है आसानी से होगी, नॉर्मल तरीके से होगी। और अपनी जो बॉडी पोजीशन है उसको ज़रूर बदलिए। आप जितना ज़्यादा बॉडी को बदलते हैं, पोजीशन को बदलते हैं, अलग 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 स्थितियाँ बनाते हैं, तो पुश करना काफ़ी आसान हो जाता है, क्योंकि उस समय महिलाएं काफ़ी ऊपर और गहरी साँसें लेती हैं, तो आपको सांस ऊपर नहीं लेनी है, आपको सांस नीचे की तरफ छोड़नी है। और बीच-बीच में आप ऐसा कर सकते हैं कि यदि आपको एनर्जी के साथ पुश करने का प्रयास करती हैं तो डिलीवरी आपकी जल्दी और आसानी से और सरल तरीके से होती है। बहुत अधिक आप घबराइए नहीं, डॉक्टर आपकी हेल्प के लिए वहीं पर रहते हैं, आपकी मदद ज़रूर करेंगे। अगर आपको बहुत अधिक थकान लगती है या बहुत अधिक दर्द होता है संकुचन के बाद, आप आराम ज़रूर करिए। एनर्जी बचाने के लिए आप बीच में दूध या गर्म पानी जो गुनगुना रहता है, दूध रहता है, उसको ज़रूर पी सकते हैं। इससे आपको एक रिलैक्स मिलेगा, एक एनर्जी आएगी आपके शरीर में और आप फिर पुश करने के लिए लगातार उसमें लगे रहेंगे तो जल्दी ही बेबी की डिलीवरी हो जाएगी। बेबी हेड डाउन पोजीशन के बाद जैसे ही, क्योंकि गर्भ में बेबी भी बाहर आने के लिए इन चीज़ों को करने लगता है, तो आप पुश करिए, साथ में आपकी डॉक्टर हैं और आपका नन्ना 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 मुन्ना बच्चा आपकी गोद में आ जाएगा। तो बस आपको ऐसे ही डिलीवरी के समय आपके जब समय आ गया है तो ऐसे ही पुश करिए। सो आज की वीडियो में बस इतना ही। वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। आपकी नॉर्मल डिलीवरी के क्या एक्सपीरियंस है वो आप हमारे साथ शेयर कर सकती हैं। आज की वीडियो में बस इतना ही। Thanks watching for this video.